Hi friend, welcome to my channel SK Sonu tech world. Friend, आप ऊपर थंबनेल पर सही देख रहे हैं, अब सारन जिला में एक क्षण भी नहीं कटेगी बिजली। माननीय सांसद राजीव प्रताप रूडी ने ये बातें कही है। आखिर कौन सा सिस्टम लगने वाला है सारन जिला में, ये भारत में पहला बार होने वाला है। चलिए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं आखिर क्या कुछ बताई गई है। देखिए फ्रेंड, आप लोग यहाँ देख सकते हैं, सारन जिला में बिजली के आंख मिचौली का खेल अब होगी समाप्त। एक पावर स्टेशन से बिजली गुल होगी तो दूसरा पावर सब स्टेशन से स्वतः जुड़ जाएगी। एक क्षण के लिए भी अब बिजली नहीं होगी गुल। उन्होंने कहा कि एक वर्ष के अंदर सभी पावर सब स्टेशन को एक दूसरे से जोड़ दिया जाएगा। छपरा शहर के लिए यह योजना तैयार कर लिया गया है। उन्होंने बताया कि कोहरा बाजार, पीएसएस से जलालपुर, पोझी से गरखा, डोरीगंज से मुरा, परसा से दरियापुर, दिघवारा से आमी गांव, दिघवारा से दिघवारा टाउन, माधोपुर गांव से बंगरा, जलालपुर से बसडीला, खैरा से कोपा, अमनौर पीएसएस से अमनौर पोखरा को पावर सब स्टेशन से जोड़ने की पहल की गई है। चलिए आगे देखते हैं और क्या कुछ बताया गया है इसमें। उन्होंने आगे कहा कि सारण में औद्योगिक क्षेत्र बढ़ाने की बात हो रही है, जिसमें पावर की सबसे बड़ी आवश्यकता होती है, जिससे पूरा करने के लिए 400 केवीए का पावर ग्रिड लगाने का प्रस्ताव सरकार के पास भेजा गया है। देखिए फ्रेंड, आप लोग यहाँ देख सकते हैं, औद्योगिक क्षेत्र को बढ़ावा दिया जाएगा सारण में। ये बहुत बड़ी बात है बेरोजगारों के लिए। उन्होंने बताया कि पहले शहर में एक लाख पचहत्तर हज़ार कंज्यूमर पेमेंट होता था, जो बढ़कर तीन लाख पचासी हज़ार हो गया है। प्रत्येक माह चौदह हज़ार करोड़ का राजस्व उगाही होता था, जो अब बढ़कर सौ करोड़ हो गया है। ये राज्य का सबसे अधिक राजस्व है जो कि सारण जिला से मिलता है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप लोग देख सकते हैं, आप सभी के लिए सारण जिला में औद्योगिक क्षेत्र की भी बात की गई है। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं, अब ये बहुत ही खुशी की बात है कि अब सारन जिला में औद्योगिक क्षेत्र का भी विकास होना शुरू हो जाएगा। फ्रेंड, ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें, ताकि फिर कोई नई जानकारी आती है तो मैं आपको सबसे पहले बता सकूं। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।